And a third from the Beast.
Hello दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए। WWE में मौजूदा चैंपियंस ने रचा इतिहास और किया बहुत बड़ा कारनामा। 600 दिनों बाद भी बादशाहत कायम। WWE रोस्टर में द ब्लडलाइन मेंबर्स का दबदबा बना हुआ है। निश्चित ही द ऊसोज ने यह साबित कर दिया है कि वो इस दशक की सबसे बेस्ट टैग टीम में से एक है। हाल ही में मौजूदा अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियंस में जिमी और जे ऊसो ने रेसलमेनिया से पहले WWE के इतिहास का एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। हाल ही में द उसोज ने स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियंस के रूप में 600 दिन पूरे किए हैं और उनकी बादशाहत अभी भी बरकरार है। इसके साथ ही दोनों कंपनी के टॉप टैग टीम की लिस्ट में भी शामिल हो गए हैं। एक बात तय है कि अगर द उसोज रेसलमेनिया उनतालीस में अपनी चैंपियनशिप रिटर्न करने में सफल होते हैं, तब निश्चित ही वो कई और रिकॉर्ड को तोड़ देंगे। जी हाँ दोस्तों, Roman Reigns के भाइयों ने साल 2021 में ब्लड लाइन का हिस्सा बनने के बाद ज़बरदस्त सफलता हासिल की है। दोनों मनी इन द बैंक 2021 premium live event में द मिस्टीरियोज को हराकर स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियंस बने थे। ब्लू ब्रांड में अपना परचम लहराने के बाद द उसोज ने रॉ ब्रांड की तरफ अपना रुख किया। मई 2022 में ब्लड लाइन मेंबर्स ने आर के ब्रो को रॉ टैग टीम चैंपियनशिप के लिए हराकर दोनों टैग टाइटल्स को यूनिफाई कर दिया था। फिलहाल द ब्लड लाइन स्टोरी लाइन बड़े ही दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गई है। हालिया रॉ के एपिसोड में जे ऊसो ने सैमी ज़ेन पर हमला करके यह साफ कर दिया था कि उनके लिए फैमिली सबसे पहले आती है। द उसोज के खिलाफ सैमी का साथ पूर्व यूनिवर्सल चैंपियन केविन ओवेंस दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि grandest stage of them all में केविन और सैमी नाइट वन में द उसोज को टैग टीम चैंपियनशिप के लिए चुनौती दे सकते हैं। WWE SmackDown में द उसोज का सैमी ज़ेन और कोडी रोड्स से हुआ था बवाल। जी हाँ दोस्तों, हालिया ब्लू ब्रांड शो में जे ऊसो ने सैमी ज़ेन पर हमला करने का कारण बताया था, जिसके बाद सैमी और कोडी रोड्स का मौजूदा टैग टीम चैंपियंस के साथ बवाल देखने को मिला था। शो के अंत में फेस सुपरस्टार्स ने ब्लड लाइन मेंबर्स को रिंग के बाहर फेंक दिया था। जी हाँ दोस्तों, WWE और रेसलिंग से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube channel S S live TV India को सब्सक्राइब करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।